हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो शिवा लेर्निंग फॉर मोर अपडेट्स लोग इन टो और वेबसाइट www.shivalearning.in इस वीडियो में मैं आपके साथ बात करने वाला हूँ कि आपकी रिविजन स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए एक महीना पहले नीट के एक्जाम से यान की पांच मही को आपका नीट का एक्जाम है और जस्ट आपका बोर्ड एक्जाम को जैसी खतम होते तो आपके बाद एप्रोक्स वन मंत बचता है प्रैक्टिस के लिए तो आप उसमें कैसे रिवाइस करें और कैसे अपनी स्ट्रेटेजी बनाएं इस पर मैंने एक वीडियो बनाई वी है कि आपको प्रैक्टिस इन दो तीन महीनों में कैसे करनी है नीट के एक्जाम की 11 का कप पढ़ना है तो उपर उसकी लिंक आ रहे हैं आप उसे देख सकते हैं इससे पहले आप उसे देख लीजिए फिर मैं आपको रिविजन स्ट्रेटेजी बताता हूं कि क्या होनी चाहिए तो एक तरह से उसका सैकेंड पार्ट आप समझ सकते हैं वो मैंने एक महीना पहले करी वीडियो बनाई थी उसकी लिंक अभी उपर आप उसे देख सकते हैं तो सबसे पहले बात करें कोक्षण बेस्ट रिविजन तो रिवाइब पर्टिकुलर चैप्टर टॉपिक यूनिट फ्रॉम फिजिक्स और केमेस्ट्री स्टार्ट बाई चूजिंग रेंडम 40-50 mcq कोक्षण बेस्ट और नीट एक्जाम पैटन औ कोई भी रिवाइब करने के लिए चैप्टर टॉपिक कुछ भी रिवाइब करें फिजिक्स और केमेस्ट्री का रेंडमली 40-50 mcq ले लीजिए और उनको परफेक्ट 45 मिनट में सॉल्ब करने कोशिट करिए यह आपकी स्टैटेजी होनी चाहिए वन बंत की ताकि आप काफ 20 mcq questions at random from a chapter topic or unit and solve them in exact 90 minutes without fail और सेम आपको बैएब में करना है उसमें 90 कोशन साते हैं आपको पता होगा तो आपको 90 minutes में solve करने है repeat this strategy for revision of all chapters of chemistry physics and biology while doing subject specific preparation for need divide 3 hours between PCB and solve their mcqs this will generate a concrete output at the day end तो आपको पर डे ऐसी करना है काफी मुश्किल नहीं है आपने पूरे साल मैनत करी है थोड़े एक महीन आप दहसे मैनत कर लेंगे तो काफी अच्छा विस्कोर कर सकते हैं second one is comprehensive reason मैं दो इपार्ट बताने वाला हूं इस वीडियो में पहले मैं आपको बताया इस सेकेंड है comprehensive reason इस revision के method में आप क्या कर सकते हैं after question based revision revise subject from NCRT tax books modules and notes prepared at the early stages and go through them regularly in the last week of the exam आप क्या करें जितने भी आप comprehensive reason आपने पहले question based revision करी अब आप NCRT tax books से अपने notes से जो आपने पहले मनाये थे उनसे पड़े और important points only important points काफी shorter way में आपको पूरी लाइने नहीं लिखने काफी short short points में आपको notes बनाने और one page diagram बनाने और last week जब आपका बचेगा यानि की एक मही के असपास आप उसको सारा go through करें जब आपके पास जब पांच मही को आपके exam में तो एक मही के आसपास आप उसको सारा go through करें एक मही से मतलब start के लिए last one week before exam और best utilization of the last 30 days by continuous revision of the subject can be done by following the above mentioned strategy hope this will be helpful तो यह मेरी तो revision strategies दो revision techniques आप इन्हें कह सकते हैं यह थी लास्ट के मतमचस्ट आफ्टर बोर्ड एक्जाम आप कैसे करें और मैंने इस पर एक वीडियो बनाई वी कि 11 और 12 का कैसे कैसे पड़े बोर्ड एक्जाम भी बीच पर है उसकी link इस वीडियो एंड में आपको अपडेट आए तो आपके phone पर notification आ जाए यह हमारे कुछ पिछली वीडियो है इसी से related आप इस पर क्लिक करके इन्हें देख सकते हैं मिलते नहीं वीडियो में ऐसी नहीं जान करें के साथ तब तक के लिए नमस्कार